मैनपुरी में सपा मुखिया अखिलेश यादव के विधानसभा क्षेत्र करहल का मामला सामने आया, जहां एक महिला से जबरन संबंध बनाकर महिला का अश्लील वीडियो बनाकर उसको वायरल करने की धमकी देकर जबरदस्ती संबंध बनाना चाहता था। आरोपी असीम की शिकायत पीड़िता ने थाने में की, लेकिन पुलिस ने कोई कार्यवाही नहीं की। पुलिस अधीक्षक मैनपुरी कमलेश दीक्षित ने बताया, उन्हें इस मामले की जानकारी सोशल मीडिया से हुई। जानकारी होने पर संबंधित थाने को कार्यवाही के आदेश दे दिए गए हैं। पूरा मामला थाना करहल क्षेत्र के कस्बे का है। यहाँ के निवासी पीड़िता एसपी कार्यालय पहुंची और एसपी को शिकायती पत्र देते हुए उसने बताया, उसका पति आतिशबाजी का काम करता है और उसी के मालिक द्वारा पीड़िता के घर पर आकर उसके साथ गलत काम किया गया और उसका वीडियो बना लिया गया। जब पीड़िता ने विरोध किया तो उसे वीडियो वायरल करने की धमकी दी गई और दोबारा से संबंध बनाने का दबाव बनाया, जिसके बाद पीड़िता की ओर से इसकी शिकायत थाने पर की गई तो पुलिस ने आरोपी को पकड़ लिया। वहीं जब पुलिस द्वारा पीड़िता को दोबारा थाने बुलाया गया तो दारू पी करके घर वालों द्वारा उसे रास्ते में घेर लिया गया और जान से मारने की धमकी भी दी गई।
मामला ये है, उनके घर पे आतिशबाजी का काम करते थे, वो आते जाते थे।
किनके घर में पूरी तरह से बात बताइए साहब साहब कौन है कौन आतिशबाजी काम करता है और क्या हुआ आपके साथ?
हमारे साथ गलत काम हुआ है मतलब दाएं संबंध हुए हैं और निकल वो काम उनके घर में आतिशबाजी का होता है, जो हमारे घर से है वो आतिशबाजी का काम मतलब उनके काम काम करते हैं।
तुम्हारे पति आतिशबाजी का काम करते हैं जिसके घर काम करते हैं उसी आदमी के साथ आपका कुछ गलत किया उसने।
हाँ। जी।
ये बताइए उसका नाम क्या है?
वसीम।
सर एक कल महिला शिकायत करने आई थी और बता रही है कि उसका कुछ अश्लील वीडियो बना लिया है एक युवक ने और वीडियो वायरल करने की धमकी दे रहा है। क्या पूरा मामला?
सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी मिली है कि करहल थाने की एक महिला को परेशान किया जा रहा है। इस संबंध में इंस्पेक्टर करहल को निर्देशित किया गया है कि संपूर्ण तथ्यों की गहनता से छानबीन करें और जो भी दोषी हो उसके विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई करें।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।